So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So video को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दो और साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। वहाँ पर आपको चार्ट Analysis सीखने को मिलने वाला है, वो भी बिल्कुल फ्री, और साथ ही आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की अपडेट्स भी मिलेगी। तो प्लीज़ जाकर चेकआउट जरूर करना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो की शुरुआत GAIL India Limited के साथ करेंगे और इस स्टॉक के साथ साथ हम दो और इम्पोर्टेंट शेयर्स को भी डिस्कस करेंगे। तो पहले GAIL India Limited को देख लेते हैं। GAIL India Limited में लास्ट ट्रेडिंग सीजन भी काफ़ी अच्छी बढ़त हमें देखने को मिली थी और वही अगर देखें तो अभी भी स्टॉक में वही तेज़ी हमें देखने को मिली। स्टॉक ने चार रुपये सत्तर पैसे के अराउंड तक के अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। 2.90% के बेसिस पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी 166.80 रुपीज़ के अराउंड। तो यानी स्टॉक में अगर आप देखो तो बेहतरीन तेजी, बेहतरीन रिटर्न्स हमें देखने को मिल रहे हैं और आगे भी शेयर में ऐसी ही तेजी हमें देखने को मिल सकती है और आप एक्सपेक्ट भी कर सकते हो। स्टॉक में अगर देखें तो पिछले पाँच साल बाद एक बड़ा धमाका हो रहा है। पिछले पाँच साल बाद स्टॉक में अगर देखें तो ऐसी तेजी हमें देखने को मिल रहे हैं और वही अगर देखें ये तेजी आगे भी रहेगी। और शेयर में अगर देखें मॉर्निंग में ही अच्छी बढ़त हमें देखने को मिली। इसने आज भी नया हाई क्रिएट किया, नया 52 वीक्स का हाई स्टॉक ने यहाँ पर क्रिएट कर लिया है। 52 वीक्स का हाई की अगर बात कर ले तो 169.35 रुपीज़ के अराउंड तक की यहाँ पर स्टॉक में हाई हमें देखने को मिलता है। ओपन ए शेयर हुआ था 163.70 रुपीज़ के अराउंड और सीधा इसने हाई लगाया 169.35 रुपीज़ तक का। और शेयर में अगर बात करें लो की तो 162.65 रुपीज़ का लो है। यानी शेयर अगर देखें तो आज मॉर्निंग से ही अच्छी बढ़त बताता हुआ नजर आ रहा है। और मार्केट कैप अगर देखें तो कल मार्केट कैप इसका था 1.07 लाख करोड़ का और आज मार्केट कैप हो गया है 1.09 लाख करोड़ का। तो ये नंबर जो है काफ़ी शानदार है। और मोतीलाल ओसवाल ने अगर देखें टारगेट भी यहाँ पर दिया है, एक टारगेट इनकी ओर से दिया गया है। आ, उनकी ओर से कहा जा रहा है कि ये स्टॉक आने वाले टाइम में ये लगभग वन नाइन्टी फाइव रुपीज़ के अराउंड जा सकता है। तो ये टारगेट भी उनकी ओर से अपडेट किया गया है, तो ये चीज़ भी हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और वॉल्यूम भी अगर आप देखोगे तो स्टॉक में जो वॉल्यूम है वो भी डे बाय डे यहाँ पर इंक्रीज़ हो रहा है। वॉल्यूम में भी यहाँ पर एक बड़े उछाल हमें देखने को मिल रहा है। हालांकि वॉल्यूम में अगर देखा जाए तो लास्ट ट्रेडिंग सीजन बड़ा उछाल था, लगभग 6 करोड़ के अराउंड तक का और ट्रेड वैल्यू था लास्ट ट्रेडिंग सीजन की मैं बात कर रहा हूँ, और 2 करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी। उसके कंपैरिजन में आज की अगर हमें बात कर लूँ तो आज जो वॉल्यूम देखने को हमें मिलता है वो 4 करोड़ के अराउंड तक का देखने को मिलता है। बट वही अगर देखिए स्टॉक में हमें लास्ट ट्रेडिंग सीजन जैसी ही तेज़ी अभी भी देखने को मिल रही है और हमें अगर देखें तो आने वाले टाइम में ये जो तेज़ी है ये और भी स्पीड से बढ़ती हुई देखने को मिल सकती है और भी बड़ी तेज़ी यहाँ पर शेयर में आने वाली है।
पिछले कुछ टाइम पहले ही मोतीलाल ओसवाल ने 140 के रुपीज़ का टारगेट दिया था, वो टारगेट अब बढ़कर उन्होंने 195 रुपीज़ का कर दिया है। यानी आने वाले टाइम में अगर देखें तो ये इजी तरीके से 195 का जो लेवल है वो यहाँ पर हमें अचीव करा कर देने वाले हैं। वही अगर देखा जाए जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं, कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की भी अगर मैं बात कर लूँ तो 100% नंबर्स हैं बाइंग करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें ये नंबर रहेंगे भी, क्योंकि पिछले पाँच दिनों की आप तेज़ी देखो स्टॉक में तेरह रुपये तक की बढ़त, एक महीने की आप तेज़ी देखो एक, एक महीने के अंदर अंदर चौबीस रुपये नब्बे पैसे रुपये तक की बढ़त। वही अगर देखें छः महीने में साठ रुपये पैंतीस पैसे रुपये तक की बढ़त यहाँ पर देखने को मिलती है, और वही एक साल में सत्तर रुपये तक की। तो यहाँ पर जो ग्रोथ है वो कंसिस्टेंसी के साथ हमें देखने को मिलती है। यहाँ पर छः महीने की अगर देखें तो यहाँ पर दस रुपये के हिसाब से स्टॉक हर महीने बढ़ रहा है। इसके हिसाब से अगर देखें छः महीने में स्टॉक साठ रुपये तक बढ़ गया है। तो यही से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि स्टॉक में किस तरीके की बढ़त है। इसका पूरा चार्ट Analysis हमने प्रीवियस वीडियोस में भी किया है और यहाँ पर जिन लोगों ने नहीं देखा है और यहाँ पर देख सकते हो। कल जो फिब जोन के बारे में हमने बात किया था कि वन सिक्सटी एट रुपीज़ के अराउंड तक का फिब जोन है, यहाँ पर ये टारगेट हमारा होने वाला है। एग्जैक्टली वो टारगेट स्टॉक ने ईजी अचीव कर लिया और उस टारगेट के अराउंड से ही स्टॉक में गिरावट भी आई। यहाँ पर हमने पहले ही फीब जोन यहाँ पर आपके साथ शेयर किया था, यहाँ पर फीब लेवल हमने बनाए थे और इन लेवल्स के हिसाब से मैंने क्लियरली कहा था कि स्टॉक में क्या टारगेट हमारा होने वाला है। तो एग्जैक्टली यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पे मैंने बोला था कि 1.6 का फीब जोन बन रहा है, यही हमारा आने वाले टाइम में टारगेट रहेगा। एग्जैक्टली आप खुद भी देख सकते हो ये टारगेट इजी तरीके से अचीव यहाँ पर हो गया। और वही अगर देखिए मैंने एक चीज़ और कही थी कि स्टॉक जो है ऑलरेडी 0.5 के फीब जोन पे सपोर्ट ले रहा है और वही अगर आप देखो 0.5 के फीब जोन पर ही इसने सपोर्ट भी यहाँ पर लिया। यहाँ पर अगर आप देखो तो मैं आप क्लियरली भी इसे देख सकते हो 0.5 के फिब जोन पर ही इसने सपोर्ट लिया है। इस फिब लेवल को अगर देखो तो मैं यहाँ पर वाइट कलर में भी अगर बताऊँ तो एक चीज़ आपको एक चीज़ आपको देखने को मिलेगी, इसके लेवल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो क्लियरली आपको 0.5 का फिब जोन यहाँ पर नज़र आ रहा होगा। एक मिनट गाइस, हाँ, तो यहाँ पर आप क्लियर कर सक देख सकते हो 0.5 का फिब जोन आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा। एग्जैक्टली उसी पॉइंट पे इसने सस्टेन किया और शेयर ऊपर की ओर यहाँ पर जा रहा है। तो ये लेवल जो है हमने पहले भी डिस्कस यहाँ पर किए थे, पहले भी अगर देखें तो वो ए लेवल हमने आपके साथ शेयर किए थे और उन्हीं लेवल्स के हिसाब से स्टॉक की अगर मैं बात कर लूँ तो ये शेयर अच्छे रिटर्न यहाँ पर दे रहा है। आ, शानदार रैली यहाँ पर ये जो स्टॉक है वो यहाँ पे बता रहा है।
तो ये लेवल्स के बारे में हमने पहले डिस्कशन किया था और एग्जैक्टली वो चीज़ हमने यहाँ पर देखी भी। और वही अगर देखें आगे भी आप स्टॉक में पॉजिटिव रह सकते हो, आगे भी इस शेयर में अगर देखें अच्छे रिटर्न मिलेंगे। तो आगे की स्ट्रैटेजी आपने क्या रखनी चाहिए, आगे स्ट्रैटेजी आपकी स्टॉक में क्या होगी वो चीज़ भी मैं यहाँ पर बता देता हूँ। बट कुछ इन चीज़ों को हम पहले इरेज कर लेते हैं, इन लेवल्स को हम यहाँ से हटा देते हैं। तो कल जो ज़ीरो पॉइंट फाइव का फिब जोन हमने डिस्कस किया तो वो चीज़ तो आप देख सकते हो, ज़ीरो पॉइंट फाइव का फिब जोन यही था। और ये इंपॉर्टेंट लेवल मैंने कल भी आपके साथ शेयर किया था कि स्टॉक में यहाँ पर सपोर्ट है तो यही से सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर जाएगा और साथ ही ये लेवल भी ये शेयर ब्रेक करेगा तो और अच्छे रिटर्न मिलेंगे। और ज़ीरो पॉइंट फाइव का सिक्स का फिब जोन यहाँ पर इसने अचीव किया, यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्टली हमारा टारगेट भी अचीव हो गए। तो यहाँ पर अगर देखिए स्टॉक में और एक अच्छी तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है, स्टॉक में और एक अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर आप क्लियरली देख भी सकते हो, यहाँ पे आप आ, कह सकते हो कि स्टॉक में एक ब्रेकआउट हमें मिला है, ऊपर से इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन का रिजेक्शन है, इसके हिसाब से आपको रिटर्न मिल रहे हैं। और यही अगर हम फिब जोन और अच्छी तरीके से यूज़ करें तो आप देख सकते हो इस पॉइंट से लेके हम इस पॉइंट को यहाँ पर आ, पहले आ, ये कर लेते हैं, फिर उसके बाद जो टारगेट हमारा निकल कर आता है वो है वन पॉइंट सिक्स का फिब जोन और इसी के हिसाब से वन सेवेंटी थ्री रुपीज़ के अराउंड तक का टारगेट आगे हमारा निकल कर आता है। और ये टारगेट जो है आने वाले टाइम में ये इजी तरीके से अचीव कराकर हमें दे सकता है। तो इस चीज़ के बारे में आपको ध्यान रखना है। वन सेवेंटी थ्री रुपीज़ का जो लेवल है इस लेवल के अराउंड ये पूरी तरीके से जाने की कोशिश करेगा। और कल आपको वेट करना है सिर्फ ब्रेक करने का, क्योंकि आप देखोगे तो ज़ीरो पॉइंट फाइव के फिब जोन के अराउंड भी ये सपोर्ट लेता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है और इसी लेवल पे सस्टेन करके ये शेयर ऊपर जाने की कोशिश करेगा और 168 के लेवल को भी यहाँ पर ब्रेक करता है तो स्टॉक सीधा 173 के लेवल के अराउंड ईजी तरीके से यहाँ पर मोमेंटम बता देगा। तो ये लेवल है, इनके ऊपर आपको फोकस यहाँ पर करना चाहिए। तो ये टारगेट हमने कल के लिए भी डिस्कस कर लिया है। अब बारी आती है एक ऐसे स्टॉक की जो देने जा रहा है बोनस। सलासर टेक्नो इंजीनियरिंग लिमिटेड की हम बात करेंगे तो फोर एच टू वन का कंपनी की ओर से बोनस का अनाउंसमेंट किया गया है, यानी एक शेयर के बदले आपको चार बोनस के शेयर मिलेंगे। साथ ही एक यहाँ पर जो इसकी एक्स बोनस डेट है वो अभी अनाउंस नहीं हुई है, बट उसके लिए एक बड़ी मीटिंग यहाँ पर होने वाली है, तो उस मीटिंग में यहाँ पर डेट का अनाउंसमेंट भी किया जाएगा। अब बारी आती है एक ऐसे स्टॉक की जिसमें जिसने यहाँ पर 455 करोड़ का डेप्ट का रिपेमेंट किया है और वही अगर देखें तो इस वजह से स्टॉक में आज बढ़त भी देखने को मिली। रैम की इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर अगर देखें आज बढ़ा है, काफ़ी अच्छी तरह बढ़त देखने को मिली है, लगभग बाईस रुपये शेयर बढ़ा। और कंपनी ने अगर देखें 755 करोड़ का जो पैसा है वो यहाँ पर रिपेमेंट किया है। लगभग ये सेटलमेंट अमाउंट था 1200 करोड़ का, कंपनी पहले 425 करोड़ दे चुकी थी, फिर उसके बाद 330 करोड़ कंपनी की ओर से दिए गए और अभी अगर देखें तो कंपनी की ओर से सात सौ पचपन करोड़ रुपए के अराउंड तक का पेमेंट किया गया है। तो ये इसकी वजह से स्टॉक अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ा है और आगे भी ऐसे ही रिटर्न इस पर्टिकुलर स्टॉक में भी हमें देखने को मिल सकते हैं।
तो सारे ही स्टॉक्स को हमने इस वीडियो में डिस्कस कर लिया। तो I hope video आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इन शेयर्स का एक बार Analysis भी कर लेना, फिर ही इन स्टॉक्स में आपको इन्वेस्टमेंट करना है। और साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको चार्ट Analysis सीखने को मिलेगा। साथ ही यहाँ पर आपको बैंक निफ्टी और निफ्टी की अपडेट भी मिलेगी, जाकर चेकआउट कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.